हेलो फ्रेंड, मेरी रसोई में आप सभी का स्वागत करती हूँ फ्रेंड, और मैं शेयर करने वाली हूँ tutti frutti की recipe. देखा ना फ्रेंड, देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। ये कलरफुल tutti frutti बनकर तैयार हो जाता है, झटपट से ये बन जाता है एकदम कलरफुल। आप देख सकते हैं, जिसे आप कोई भी केक या तो फिर मिठाई में इसे डालकर खा सकते हो, बहुत टेस्टी लगता है। और इसे स्टोर कर कर भी रख सकते हो, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। बस इसे अच्छे से मैं मिक्स कर दूंगी। मैं आपको बताऊंगी फ्रेंड आसान तरीके से एकदम मार्केट जैसा बताना, जिसे आप घर पर ही ये tutti frutti को ट्राई कर सकते हो। तो ये देख सकते हैं, देखने में भी कितना सुंदर लग रहा है। तो बस चलिए इसी तरीके से tutti frutti बनाना शुरू करते हैं। तो बस मैं यहाँ पे ली हूँ एक पपीता। पपीते को अच्छे से मस्त छील लेंगे ताकि जो इसका छीलटा है वो अच्छे से निकल जाए। तो फ्रेंड ये जो मैं घर पर रखी थी दो तीन दिन के लिए, तो थोड़ा सा ये प-, ये देख सकते हैं इसका कलर थोड़ा सा येलो कलर का हो गया। आपको कच्चा पपीता ही लेना है, ये पका बिल्कुल भी नहीं है। थोड़ा सा इसका कलर येलो कलर हो गया है। तो बस इसी तरीके से मैं पपीते को अच्छे से छील दूंगी। उसके बाद ये देख सकते हैं आप, इसका कलर थोड़ा सा येलो कलर है। तो बस इसे अच्छे से काट देंगे। काटने के बाद इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा ही रखेंगे, ज़्यादा छोटा साइज़ का नहीं करेंगे, ताकि हम इसे बॉईल भी करेंगे तो इसका साइज़ थोड़ा सा छोटा भी हो जाता है, इसलिए मैं इसे थोड़ा सा बड़ा बड़ा साइज़ का ही काटूंगी। तो ये देख सकते हैं कुछ इस तरह से इसे काटते जाना है, थोड़ा सा बड़ा साइज़ का ही रखना है। आप देख सकते हैं इसी तरीके से मैं सारे पपीते को अच्छे से काट लूँगी। बस इसे काटने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ फ्रेंड, इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा ही रखना है। ये देख सकते हैं आप, सारे पपीते कट कर तैयार हैं। ये देखिए साइज़ बड़ा रखना है। उसके बाद बस इसके बाद यहाँ पे एक कढ़ाई रखना है, उसमें पानी को अच्छे से गर्म करना है। तो उसके बाद पपीते को इसमें डालते जाना है। पपीते को डालने के बाद इसे अच्छे से बॉईल करते जाना है। तो बस इसे बॉईल करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और इसे अच्छे से पकाना है। जब तक से पकाएंगे जो पपीता है वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। तो पपीते को लगातार हमें पकाते जाना है फ्रेंड। तो जब जैसे जैसे पकाएंगे तो इसका कलर थोड़ा सा ये देखिए सॉफ्ट हो जाता है। तो कैसे पता चलेगा, हाथों से इसे छू कर देखिएगा तो पपीता है वो सॉफ्ट हो जाता है। तो लीजिए अच्छी तरीके से ये पक गया। उसके बाद मैं इसे साइड में रख दूंगी। फिर से कढ़ाई लूँगी, इसमें डाल दूँगी 1 कप शक्कर, Aadha cup से भी कम डालूंगी मैं इसमें पानी। तो बस ये जो पाँच शक्कर है वो अच्छे से पानी में मिक्स हो जाए। 1 चम्मच डाल दूंगी केवड़ा एसेंस। आप चाहो फ्रेंड तो इसमें रोज़ वाटर डाल सकते हो या तो फिर इसमें वनीला एसेंस भी डाल सकते हो। वो भी डालने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। मैं इसमें केवड़ा एसेंस ही डाली हूँ। और बस ये देख सकते हैं जो शक्कर है वो अच्छे से मिक्स हो गया। हमें सिरप इसका नहीं बनाना है।
जो शक्कर है वो अच्छे से मिक्स हो जाए तो बस उसके बाद इसमें पपीते को डालते जाना है। तो ये देख सकते हैं, मैं सारे पपीते को अच्छे से डाल दूँगी। डालने के बाद इसे अच्छे से मस्त मिक्स करते जाना है। तो इसे लगातार हमें पकाते जाना है ताकि ये अच्छे से मस्त सिरप है जो पपीते में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो जैसे जैसे ये अच्छे से पकता जाता है फ्रेंड तो बहुत ही अच्छे से ये सॉफ्ट भी हो जाता है। ये अच्छे से मस्त, ये देखिए कुछ इस तरीके से आपको इसे अच्छे से पकाते जाना है। तो लीजिए ये अच्छे से बन चुका है। तो इसे निकाल देंगे, उसके बाद चार कटोरी में इसे रख देंगे। फिर एक चम्मच डाल दूँगी मैं food colour का, ग्रीन कलर का, उसके बाद डाल दूँगी इसमें येलो कलर का। ये येलो कलर तो दिख ही रहा है, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा ही डाली हूँ food colour. और इसमें डाल दूँगी एक चम्मच ऑरेंज कलर का और एक चम्मच डाल दूँगी इसमें रेड कलर का। तो बस डालने के बाद इसे अच्छे से मस्त मिक्स कर देंगे। तो इसका कलर नहीं आता है फ्रेंड अच्छे से, इसलिए क्या करेंगे, इसे अच्छे से मस्त चारों कलर को मिक्स करने के बाद मैं इसे ओवरनाइट के लिए ढककर रख दूँगी ताकि ये अच्छे से मस्त मिक्स हो जाए। और जो बचा कुचा इसमें जो सिरप है वो अच्छे से मस्त सॉफ्ट भी हो जाता है, जिससे इसका कलर बहुत अच्छा आता है। ओवरनाइट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ tutti frutti को। ये देखिए, ये देख सकते हैं आप, ओवरनाइट के बाद दिखा रही हूँ फ्रेंड, ये येलो कलर का कितनी अच्छी तरीके से इसमें कलर आ गया, जबकि मैं इसमें कलर बहुत कम डाली थी। तो ये देख सकते हैं रेड कलर का, उसके बाद दिखा रही हूँ ग्रीन कलर का, और ये देखिए ऑरेंज कलर का। ये अच्छे से मस्त इसमें कलर आ चुका है। इसके बाद यहाँ पे कोई भी पॉलीथीन लीजिएगा, उसमें tutti frutti को फैलाते हुए डालते जाना है। बस इसे पाँच छः घंटे के लिए इसे धूप में अच्छे से रखना है ताकि इसका, ये देखिए इसमें धूप में पाँच छः घंटे तक रखेंगे तो ये अच्छे से मस्त है, इसे बहुत अच्छे से ये ड्राई हो जाता है। और इसे हम एयर कंटेनर डिब्बे में भी भरकर रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। फिर जब भी आपको कोई भी केक या तो फिर मिठाई बनाना हो तो झटपट से आप इसे डालकर बना सकते हैं। तो बस इसी तरीके से मैं सारे ये देखिए tutti frutti को फैलाते हुए डालते जाऊंगी। देख कर डालिएगा, सिरप को इसे अलग कर देना है। तो बस इसे फैलाते हुए डालते जा रही हूँ। लीजिए फ्रेंड, चारों कलर को अच्छे से धूप में रख दी हूँ। उसके बाद छः घंटे के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से इसका कलर चेंज हो गया है और रेड कलर को देख सकते हैं। आप ऐसे ही इसे अलग रख सकते हैं फ्रेंड, या तो फिर मेरे जैसा इसे कलर कर सकते हो। मस्त कलर वाला tutti frutti देखने में बहुत सुंदर लगता है। ये देख सकते हैं एकदम येलो कलर का, उसके बाद डाल रही हूँ रेड कलर का, उसके बाद डाल रही हूँ ग्रीन कलर का। कैसा लगा फ्रेंड आपको tutti frutti की recipe? अच्छा लगा हो तो प्लीज़ घर पे ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा। video पसंद आएगा फ्रेंड तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों एंड फैमिली के साथ शेयर कर दीजिएगा।
ये देख सकते हैं, इसे अच्छे से मस्त मिक्स कर दूंगी और मिक्स करने के बाद tutti frutti बनकर तैयार हो गया है, जो देखने में भी बहुत सुंदर लगे, एकदम कलरफुल। ये देखिए एकदम मस्त है, ये tutti frutti बनकर तैयार हो गया। इसका मॉइस्चर हम इतना ही रखेंगे ताकि बहुत अच्छा लगे। फिर से मिलती हूँ फ्रेंड और इसी तरीके से नई recipe लेकर, तब तक के लिए bye bye and take care.